2024 का लोकसभा चुनाव खत्म हो गया, लेकिन इस चुनाव ने उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को बहुत ज्यादा नाराज किया है। चुनाव खत्म होने के बाद, परिणाम सामने आने के बाद एक अदावत, एक नाराजगी की भी चर्चा सियासी गलियारों में खूब हो रही है और वो चर्चा है अमित शाह और योगी आदित्यनाथ के बीच की। दोस्तों, क्या वाकई इन दोनों के बीच कोई खटपट है, इन दोनों के बीच कोई नाराजगी है, या फिर ये कपोल कल्पनाएं हैं, दंत कथाएं? इन तमाम बातों पर आज आपसे बात करेंगे देश के पूर्व गृह मंत्री। आप सोच रहे होंगे मैं पूर्व गृह मंत्री क्यों कह रहा हूं अमित शाह को, वो इसलिए क्योंकि जो 2019 से 24 की सरकार थी वो अब अस्तित्व में नहीं है। प्रधानमंत्री अपना इस्तीफा दे चुके हैं और लोकसभा भंग हो चुकी है। अब नई सरकार का गठन होना है। लेकिन इसके बीच सोशल मीडिया से लेकर सड़क तक एक मुद्दे पर बहुत ज्यादा बात हो रही है कि उत्तर प्रदेश में इन दोनों नेताओं के बीच की जो नाराजगी है उसका नुकसान भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ा है। तो क्या दोस्तों वाकई में ऐसा कुछ है? आज हम आपको इसके बारे में बताएंगे और ऐसा क्यों लग रहा है वो भी बताएंगे। ये बात हकीकत है कि उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ कुछ सीटों पर अपनी मर्जी से टिकट देना चाहते थे, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। कई सीटें ऐसी थी जहां अमित शाह ने अपनी मर्जी से टिकट दिया। अगर उदाहरण के तौर पर समझना चाहें तो जौनपुर और बलिया की सीट इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। लेकिन इन दोनों नेताओं के बीच क्या खटपट है, आप इन दोनों तस्वीरों को देख लीजिए। इन दोनों नेताओं के बीच क्या खटपट है, आज हम उस पे बात करेंगे और उसके लिए हम आपको अमित शाह के एक्स हैंडल के कुछ पुराने और कुछ ताज़ा पोस्ट दिखाएंगे। 5 जून को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जन्मदिन होता है और उनके जन्मदिन पर अमित शाह उनको हर बार बधाई देते चले आ रहे हैं। तो उन बधाइयों में ऐसा क्या है जो ये बताता है कि दोनों के बीच कुछ तो गड़बड़ है? सबसे पहले आपको अमित शाह की दी हुई बधाई दिखाते हैं। दोस्तों, ये 2019 का पोस्ट है, 5 जून 2019, यानी कि 5 साल पहले, जब मोदी सरकार की वापसी हुई थी 2019 में, 14 का चुनाव जीतने के बाद 19 में दोबारा narendra modi प्रधानमंत्री बने थे। योगी adityanath उस वक्त मुख्यमंत्री थे और अपने पहले कार्यकाल में थे। तब अमित शाह ने लिखा, उत्तर प्रदेश को सुशासन और विकास के पथ पर अग्रसर करने वाले प्रदेश के लोकप्रिय मुख्यमंत्री श्री yogi adityanath जी को जन्मदिन की शुभकामनाएं। मैं आशा करता हूं कि आपके नेतृत्व में उत्तर प्रदेश प्रगति के नित नए मापदंड स्थापित करेगा। आपकी दीर्घायु व उत्तम स्वास्थ्य की कामना करता हूं।
बेहद शानदार शब्दों में खुले दिल से अमित शाह ने योगी आदित्यनाथ को बधाई दी। अब आपको ले चलते हैं अगले साल यानी 2020 में। यहां भी उस तरीके से बधाई दी गई। ये भी लिखा गया कि प्रदेश में सुशासन, कानून व्यवस्था और जनता के कल्याण के प्रति आपका समर्पण बहुत ही प्रशंसनीय है। आपके नेतृत्व में प्रदेश नित्य विकास पथ पर अग्रसर रहे और आप स्वस्थ व दीर्घायु हों, ऐसी ईश्वर से कामना करता हूं। थोड़ा सा आगे चलते हैं 2022। अब आप देखेंगे बधाई देने का जो मैटर है थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन लिखा है कि मोदी जी के मार्गदर्शन में आपने जिस प्रकार उत्तर प्रदेश को गुंडा राज व माफिया राज से मुक्त कर विकासोन्मुख शासन दिया है, उससे प्रदेश के नए कीर्तिमान बना रहा है। और थोड़ा सा आगे चलिए 2023 में आइए, पोस्ट और छोटा होता है। मोदी जी के मार्गदर्शन में उत्तर प्रदेश में गरीब कल्याण व सुशासन को जमीन पर पहुंचाने में आपके नेतृत्व में प्रदेश सरकार सराहनीय कार्य कर रही है। आप स्वस्थ और दीर्घायु हों। लेकिन अब दोस्तों 5 जून 2024 का पोस्ट मैं आपको दिखाऊंगा। वो पोस्ट जिस 5 जून 2024 से ठीक 24 घंटे पहले भारतीय जनता पार्टी को जो परिणाम आए उसमें केंद्र में बहुमत नहीं मिला और उत्तर प्रदेश में पार्टी 2019 की अपेक्षा आधी रह गई। वो क्या पोस्ट था वो देखिए। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी को जन्मदिन की शुभकामनाएं। ईश्वर से आपके उत्तम स्वास्थ्य और दीर्घायु की कामना करता हूं। यानी सुशासन, माफिया राज को खत्म करना, गुंडा राज को खत्म करना, प्रदेश को आगे ले जाना, प्रदेश की तरक्की करना, ये तमाम बातें 2024 के इस पोस्ट से नदारद हैं। 2024 में ऐसा कोई जिक्र नहीं है जिसमें योगी आदित्यनाथ की प्रशंसा हो। इसे आप सिर्फ एक औपचारिकता से भरा पोस्ट मान सकते हैं। अब लोगों के जहन में यह सवाल भी होगा कि क्या वाकई ऐसा भी हो सकता है। राजनीति में शब्दों के बड़े मायने हैं और जिस तरह से अमित शाह के योगी के प्रति शब्दों में कटौती हुई है, वो ये बताता है कि ये कटौती सिर्फ शब्दों में नहीं है बल्कि भावनाओं में भी कहीं ना कहीं और रिश्तों में भी खटास सी आ चुकी है। यानी जो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं उनकी बातों में ये आधार भी एक बहुत बड़ा आधार है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में लोकसभा के चुनाव में बहुत कम मौके ऐसे देखे गए जब अमित शाह और योगी आदित्यनाथ एक मंच पर एक साथ नजर आए। लेकिन अब ये जो पोस्ट हैं जिनमें अमित शाह योगी आदित्यनाथ को इस तरह से बड़े नपे तुले और कम शब्दों में बधाई दे रहे हैं, उसके बाद से इस चर्चा को और ज्यादा हवा मिल गई है कि क्या वाकई दोनों के बीच सब कुछ सामान्य नहीं है। इस पूरी खबर पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है और आप क्या आपको भी ऐसा लगता है कि वाकई ऐसा कुछ चल रहा है तो अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं।